Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। और यहाँ पे मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक saree draping की वीडियो। और मैं जब भी वीडियो शूट करती हूँ, वॉइस ओवर करती हूँ, तो मेरी प्रिंसेस की आवाज़ ज़रूर आती है, वो बहुत अच्छा होता है मेरे लिए। तो यहाँ पे ना मैं एकदम जो बिगिनर है ना उनके लिए मैं perfect step by step draping आपको बताऊंगी। आप देख सकते हैं एक एक प्लेट्स कैसे मैंने परफेक्टली बनाने की कोशिश की है और वो सारी चीज़ें आपके साथ भी शेयर करूँगी। So without wasting any time video की तरफ चलते हैं, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा लेट हो जाएगा। चैनल में फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और बेल बटन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली ऐसी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। सो, यहाँ पे आपने साड़ी लेनी है, साड़ी का लास्ट वाला फैब्रिक उठाना है, लास्ट वाला पार्ट ध्यान देना है। पहली मिस्टेक, आपको साड़ी को बहुत पीछे से टक नहीं करना है, आपको सिंपली अपने राइट साइड से टकिंग स्टार्ट करनी है। जैसे कि यहाँ पे मैं टकिंग स्टार्ट की हूँ और उसके बाद अपने लेफ्ट कॉर्नर में साड़ी को टक कर देना है। अब इसके बाद ना ये जो मिड वाला सा पार्ट होता है ना, आप देख लें, साड़ी को नीचे से सेट कर लें। साड़ी की लेंथ बहुत ज़्यादा नीचे नहीं रहे, बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं रहे। साड़ी टकिंग आपको हमेशा अपना जो बेली बटन होता है ना वहाँ के सेंटर से आपको थोड़ा सा नीचे से टकिंग स्टार्ट करनी है। उसके बाद आप टक कर लें, दोनों साइड टक करने के बाद मिड पार्ट को ना पूरा अच्छे से आप टक कर दें। एंड सेम चीज़ सेम चीज़ ना आपको बैक साइड में भी रिपीट करनी है अच्छे से। जस्ट मेक श्योर कि जो टकिंग है ना वो बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन हो, क्योंकि उसी से आपकी साड़ी का ना पूरा लुक होता है। अगर वो लुक अच्छा नहीं आएगा ना तो साड़ी की draping भी आपकी थोड़ी सी अच्छी नहीं लगेगी, ठीक है। सो इतना करने के बाद अब आपने क्या करना है, अब आपने लेना है साड़ी का जो पल्लू वाला पार्ट है उसको ले लेना है सिंपली। और मैं बहुत स्लोली step by step बताने की कोशिश करूँगी आपको। और अगर वीडियो हेल्पफुल हो आप लोगों के लिए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। और यहाँ पे ना अब जो पल्लू वाला पार्ट है वहाँ पे मैं लेफ्ट साइड से प्लेट्स, यहाँ पे तो फिलहाल हमें मार्जिन के लिए बनाना है, आप रफली प्लेट्स बना सकते हैं। और रफली प्लेट्स बनाने के बाद आपको एक मेजरमेंट ले लेना है, लेफ्ट साइड से पल्लू को ले जाना है, राइट साइड ले आना है और उसके बाद आपको अपने लेफ्ट शोल्डर पे आ, इसको ना छोड़ देना है। यानी कि अभी सिंपली हम मेजरमेंट के लिए, के लिए लेफ्ट शोल्डर पे इसको ले जा करके छोड़ देंगे, ठीक है। और अब जब छोड़ देंगे तो हमें एक आइडिया मिल जाएगा नया कि हमें कितना लंबा सा पल्लू चाहिए। सो बेसिकली घुटने तक पल्लू होता है, घुटने के ऊपर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड हम थोड़े से पार्ट को टक कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। टक करने के बाद हम यहाँ पर प्लेट्स बनाना स्टार्ट करेंगे। लेफ्ट साइड से प्लेट्स बनाना स्टार्ट करेंगे। अगर आप ऐसा करेंगे तो प्लेट्स काफ़ी अच्छा बन जाएगा। और एक चीज़ ना कि जब लेफ्ट साइड से प्लेट बनाना स्टार्ट करेंगे, और यहाँ पे प्लेट्स कैसे बनाना है वो भी मैं दिखाने की कोशिश ही कर रही हूँ। जो आपका लास्ट वाला प्लेट होगा, यानी कि ये वाला, ये जो अभी मैं प्लेट बना रही हूँ, ये लास्ट वाला प्लेट जो होगा ना, ये होगा आपका उल्टे साइड रहेगा। आप ध्यान दें, अगर आप इस प्लेट को उल्टे साइड करेंगे तो जब आप टक करेंगे ना तो आपको सिंपली वहाँ पे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होगी। अब इसके बाद जो पहला वाला बॉर्डर है वहाँ से ले करके हम सारे प्लेट्स को वन बाय वन अरेंज कर लेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से अरेंज भी हो गया है, ठीक है। और जब अरेंज हो जाएगा तो सिंपली हमने क्या करना है, इसको ले जा करके अपने लेफ़्ट शोल्डर पे ना हैंग कर देना है, यानी कि इसको लेफ़्ट शोल्डर पे ले जाना है। अगेन हम मेज़रमेंट एक बार कर देंगे, छोटा बड़ा हो तो वहाँ पे अभी अरेंज कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे ना कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ आपको सेफ्टी पिन से यहाँ पे ना सिक्योर कर देना है, ठीक है। सिक्योर करने के बाद उसके बाद हम सारा कुछ अरेंज करेंगे, बट अगर आप इस तरीके से करेंगे ना तो आपका फटाफट से सिक्योर भी हो जाएगा और सारा प्लेट्स अरेंज रहेगा। अब देखिए, अब जो इन साइड वाला पल्लू था ना, जो अभी मैं आप लोगों को प्लेट्स में बता रही थी ना, अब हम उसको लेंगे और इसको लेने के बाद ये देखिए यहाँ पे अच्छे से ये वाला प्ले, ये वाला जो पल्लू है सिक्योर हो गया ऊपर। अब जो अंदर वाला वो है ना बॉर्डर है, हम इसको लेंगे और यहाँ पे अपने एक एक बॉर्डर्स को अरेंज कर लेंगे, सेट कर लेंगे, क्योंकि ये सब चीज़ें बात की हैं। बट सबसे ज़रूरी है कि अच्छे तरीके से ना आपका वहाँ पे जो पल्लू है वो सिक्योर हो जाए। बट अगर वो सिक्योर नहीं होता है तो पूरी साड़ी बहुत ही गंदी दिखती है। तो यहाँ पे ना आप देखिए अच्छे से सिक्योर हो गया। अब इसके बाद हम इस वाले पल्लू को बॉर्डर को लेते हुए अच्छे से पुल करेंगे, इसको खींच करके ले आएंगे। खींच करके लाने के बाद लेफ्ट साइड से ले आना है इसको और जितना हो सके एक टाइट सा कर्व का शेप देते हुए हम इसको राइट साइड में टक कर देंगे, ठीक है। टक करने के बाद हम वहीं से ना सिंपली प्लेट्स बनाना स्टार्ट कर लेंगे। फटाफट से आपकी साड़ी ड्रेप हो जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप फर्स्ट टाइम ड्रेप कर रहे हैं। कम से कम सेफ्टी पिंस का मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी, बट हाँ फर्स्ट टाइम ड्रेप कर रहे हैं तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब जो है ना मैं प्लेट्स बनाने स्टार्ट करूँगी, बट उससे पहले ना ये लेफ्ट साइड से हम साड़ी को इस तरीके से पुल करेंगे। ये देखिए लेफ्ट साइड से ना हम साड़ी को पुल करेंगे और एक बार में जितना पुल हो जाएगा पुल करके यहाँ पे हम अपने खींचेंगे और जो भी प्लेट्स बनेंगे ना छोटी छोटी सी ना यहाँ पे चुन्नटें बन जाएंगी और बस इन चुन्नटों को हम यहाँ पे इस तरीके से सिक्योर कर देंगे। ये देखिए अब ये इतना परफेक्ट आपको लुक मिल जाएगा, कर्व मिल जाएगा, प्लेट सारा कुछ यहीं पर ही ना अरेंज हो जाएगा। और अब मैं प्लेट्स बनाने स्टार्ट करूंगी यहाँ पे। सो बेली बटन का जो सेंटर होता है उससे हमें फोर फिंगर एटलीस्ट छोड़ के फिर हम प्लेट्स बनाने स्टार्ट करेंगे, आप देख सकते हैं। तो सिंपली जो पहला प्लेट होता है ना वो थोड़ा सा हम बड़ा करेंगे, वो हम थोड़ा सा बड़ा रखेंगे और उसके बाद सारे प्लेट्स को एक नॉर्मल तरीके से हम प्लेट्स बनाना स्टार्ट करेंगे। अगर वेस्ट प्लेट और शोल्डर प्लेट की आपको नहीं आता है एकदम बनाना तो उसकी वीडियो मेरे चैनल पे पड़ी है, आप प्लेलिस्ट में जा कर के saree draping की प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हो। मैंने ना उस पर एक सेपरेट वीडियो बनाई है, तो आप देख करके वहाँ से भी काफ़ी कुछ सीख सकते हैं।
अब ये प्लेट्स अरेंज हो जाएँगी। प्लेट्स अरेंज करने के तुरंत बाद ही ना हम इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर कर देंगे। क्यों? क्योंकि फ़र्स्ट टाइम ड्रेप कर रहे हैं। और अगर आप फ़र्स्ट टाइम हैबिचुअल हैं तो आप नहीं भी टक करेंगे तो भी आपको आइडिया हो जाएगा कि आपकी साड़ी सिक्योर है, खुलेगी नहीं। थोड़ा भी ऊपर नीचे होगी ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा आइडिया मिल जाएगा। तो मैं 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 जनरली टक नहीं करती हूँ, मुझे टक करना पसंद नहीं है। बट ये फ़र्स्ट टाइम अगर आप ड्रेप कर रहे हैं तो आप इसको टक कर लीजिए और यहाँ पे टक करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बचेगा उसको सिंपली राइट साइड में ना हम सिक्योर थोड़ा सा टक कर दें क्योंकि वो वाला जो पार्ट है ना वो हमारा साड़ी से ढका होता है। अब देखो यहाँ पे जो थोड़े बहुत से प्लेट्स अभी अरेंज नहीं है, ऊपर भी हम अरेंज कर देंगे। साइड का अब आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से सेट हो गया है, कुछ भी बचा नहीं है। ये प्लेट चौड़ी है, जनरली मैं इतनी चौड़ी प्लेट्स की साड़ी नहीं पहनती हूँ मतलब कि जो आ, मैं बोलूँ कि ना ऐसी साड़ी जो पूरे बेली एरिया को कवर कर देना, मैं ऐसी मैं तो जनरली ऐसे नहीं पहनती हूँ but it depends on your choice. और यहाँ पे ना अगर थोड़ा सा लूज़ हो तो आप सिंपली वहाँ से लेकर के इसको टक कर सकते हैं सेंटर में, ये कोई भी ख़राब सा लुक नहीं देगी। तो या इस तरीके से saree draping कंप्लीट है मेरी और होप्स हो कि आपको पसंद आई होगी ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ गाइस ढेर सारा प्यार दीजिए, सपोर्ट करिए और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, जिनको भी इसकी है इसकी ज़रूरत हो, जिनको ज़रूरत नहीं हो नहीं, बट हाँ जिनको भी ना ज़रूरत हो तो आप शेयर करिएगा। और बाय बाय गाइस, मिलूंगी आप अपनी एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर में रहिए, सेफ रहिए और हाँ मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। For more detail subscribe. Bye bye.